नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मारे चैनल पर आज मैं आपको चैन लिंक फेंस बिजनेस के बारे हम बताऊंगी क्या बिजनेस कैसे सुरूप किया जाता है चैन लिंक फेंस बिजनेस क्या है चैन लिंक फेंस बिजनेस में अलमुनियम वायर की जाली बनाई जाती है य उसकी सुरक्षा के लिए उसके 4 और जली नुमातार का घहला लगाते हैं। गाडन में, मंदीरों में, स्कुलों में, हाईवे में, बाउंडरी बनाने के लिए जली दारivesackra यूज़ किया जाता है। जिसे चैनलिंग फिञ्स कहते हैं। इसे बनाने वाली मशिन को Chain Link Fencing Machine कहते हैं। इंडिया में इसकी मांग बहुत ज़्यादा है। लेकिन इसे बनाने वाले बहुत कम है क्योंकि बहुत से लोग इस बिजनेस के बारे में जानते नहीं हैं। तो आए जानते हैं कि इस विजनेस को करके लाकर रुपे कैसे कमा जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बाने से पहले मैं है कहना चाहूंगी कि अगर आपने हमाई सेनल को अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो सब्क्राइब कर लिए इससे मैं लेटेस्ट अप्लोड वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहेगी तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। चैन लिंक सेंस के लिए कौन से रा माटरियल और मशीन के जरुवत होगी। रा माटरियल के तोर पर एल्मूनियम वायर का यूज होता है। इस वायर का बंडल या रोल आता है। इसे जी आई वायर काते हैं। ये बंडल 20 किलो, 50 किलो, 100 किलो से लेकर 5 किलो तक का आता है। यह raw material आप इस्थानिय मार्केट से ले सकते हैं या फिर manufacture से ले सकते हैं मशीन तीन प्रकार के आते हैं manual machine, semi-automatic machine, fully automatic machine यह मशीने raw material आपको इंडिया मार्केट में या फिर आपके इस्थानिय मार्केट में मिल सकती है या फिर बड़े सहरों में पता करें chain facing machine कोई भी असानी से चला सकता है या अलग-अलग HP का होता है जैसे 5 HP, 8 HP, 10 HP आदी machine में die change करने का चार्ट लगा होता है 8-15, 16-17 इससे GI wire की मोटायच तरही की जाती है chain link fencing की मांग कहां पर ज़्यादा होती है इस wire की मांग बहुत ही जादा है लेकिन इसे बनाने वाले बहुत कम है इसलिए इसे बेचने में कोई परसानी नहीं होगी इस wire की मांग सबसे ज़्यादा hardware दुकानों में होती है क्योंकि अकसर लोग इस प्रकर की कीजों को खईने के लिए hardware दुकान में ही जाते हैं ये wire खेतों में बाड़े बनाने के काम आते हैं poultry farm में shade बनाने के काम आते हैं सरकार भी सड़क के किनारे पौढ़े लगाते हैं तो उसकी तुरक्षा के लिए उसके चारो और wire लगाते हैं garden में, मंदिरों में, school में, highway में boundary बनाने के लिए wire का ही use किया जाता है इसका इसकी मांग बहुत ज़्यादा है channeling fence business के लिए license और protection आप कहां से लेंगे इस business के लिए आपको अपने राज ये के जीला उद्योग में जाकर registration करवाना होगा आप दुकान या गोदाम जहां से आप business करना चाहते हैं तो उसका भी registration करवाना होगा इस machine को जहां से भी आप खरी देंगे वो आपको raw material की जानकारी और machine चलाने का प्रसिक्षन भी देंगे channeling fence business के लिए आप loan कैसे लेंगे इस business के लिए आप bank में loan के लिए apply कर सकते हैं प्रधान मंत्री मुद्र योजना के तहद भी आप 50,000-10,000,000 तक की दासी loan लेख सकते हैं जिसमें 25% की subsidy भी दी जाती है channeling fence business के लिए आपको कितने लागट क्या हो सकता होगी इसका raw material 40-20 रुपे परती किलो मिलता है manual machine 70-80,000 रुपे में मिलता है semi-automatic machine 2-3,000,000 और fully automatic machine 12,000,000 में आती है और material machine के साथ अनकर्ज को मिलाकर manual machine से 1,000,000,000, semi-automatic machine से 4,000,000,000,000 और fully automatic machine के साथ 14,000,000,000 के आप याप बिजनेस शुरू कर सकते हैं आप अपने budget के अंसार machine और raw material के चुनाव कर सकते हैं इस business को शुरू करने के लिए आपको सुरू में बस फोड़ा खर्च करना परता है उसके बाद आप जिप raw material में आपको खर्च करना पड़ेगा और उसके बाद आप अधिक सदिक मुनाफ़ा इसमें कमा सकते हैं चैन लिंक fence बिजनेस में आप कितना मुनाफ़ा कमा सकते हैं एक किलो वायर 40 से 11 रुपे में मिलती है और यही वायर fence बनने के बाद मार्किस में 55 से 56 रुपे में बिखती है इस प्रकार हमें एक किलो वायर में 10 से 10 रुपे मुनाफ़ा होता है इस मसीन से एक घंटे में 110 से 130 किलो प्रोड़क्शन किया जा सकता है तो इस प्रकार आप एक घंटे में लगभग 11 रुपे कमा सकते हैं अगर इस मसीन को 7 घंटे यूज करते हैं तो आप एक दिन में 7,007 रुपे कमा सकते हैं और महिने में 2,31,000 रुपे तक कमा सकते हैं चैनलिंक फेंस की मांग ज्यादा है और इसको बनाने वाले कम हैं ऐसे में आपके प्रोड़क्ट की सेल होने में कोई जिक्कत नहीं होगी इसके लिए सरकारी और नीजी सेक्टर में टेंडर भी निकलते हैं आप और अधिक प्रोड़क्टन करके महिने में 4,000,000 तक भी कमाई कर सकते हैं उमीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा इसी तरह में आगे भी कम बजट में ज्यादा मुनाफ़ा वाले विजनेस आइडिया के वीडियो से अपलोग करती रहूंगी तो मिलते हैं दोस्तों एक बार नए वीजनेस आइडिया वीडियो के साथ अब तक के लिए धन्यवाद